Hello friends, welcome to UK तैयारी। आज हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड LT के शिक्षण अभिरुचि वाले सेक्शन से शिक्षण की सहायक सामग्रियाँ। ठीक है, तो चलिए जानते हैं क्या होती हैं शिक्षण की सहायक सामग्रियाँ। तो देखिए, शिक्षण में कुछ सामग्री का प्रयोग इस तरह होता है कि वह पाठ शिक्षण एवं पाठ के विकास में शिक्षक को उसका कार्य पूरा करने में सहयोग देती है। ठीक है, तो जो शिक्षण कार्य किया जाता है कक्षा में, बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो कुछ ऐसी सामग्री का प्रयोग किया जाता है कक्षा के अंदर कि बच्चों को वह पाठ शिक्षण यानी कि जब पाठ पढ़ाया जाता है तो उसको पढ़ाने के लिए क्या होता है, उसको थोड़ा सरल बनाया जाता है। ठीक है, उसकी भाषा को सरल बनाया जाता है, बच्चों को समझाने के लिए शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाता है ताकि वो वास्तविकता को जान सके और बच्चे को रुचिकर बनाने, बच्चों को वो शिक्षण को रुचिकर बनाने के लिए और सरल बनाने के लिए शिक्षण सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है। साथ ही शिक्षार्थी को कल्पना करने, भाव कर, प्रकट करने और विचार करने के लिए उत्प्रेरित करती है। अतः शिक्षण में शिक्षक का योगदान देने वाली सामग्री को सहायक सामग्री कहा जाता है। ठीक है, तो जो शिक्षण में शिक्षक को योगदान प्रदान कर रही है उस सामग्री को सहायक सामग्री कहा जाता है। फिर है शिक्षण के सहायक सामग्री के परिभाषाएं। तो कुछ परिभाषाएं दी है शिक्षा शास्त्रियों के द्वारा। तो देखिए, पहले जो परिभाषा है वो है डेंट के अनुसार सहायक सामग्री वह सामग्री है जो कक्षा में या अन्य शिक्षण परिस्थितियों में लिखित या बोली गई पाठ्य सामग्री को समझने में सहायता प्रदान करती है। तो डेंट ने कहा है कि शिक्षण सहायक सामग्री वह सामग्री होती है जो कि कक्षा में जब पढ़ाया जाता है या अन्य शिक्षण परिस्थितियां जो होती हैं, यानी कि कक्षा के बाहर भी अगर बच्चों को पढ़ाया जाता है, शिक्षा प्रदान की जाती है, तो उसमें जो लिखित या बोली गई जो पाठ्य सामग्री होती है तो उसको समझने के लिए सहायता प्रदान करती है। ठीक है, तो लिख करके तो बच्चे ने देख पढ़ लिया कि ये लिखा हुआ है, लेकिन अगर बच्चे उनको सामने से उन चीज़ों को देखेंगे तो बच्चे उनको आसानी से समझेंगे। ठीक है, तो ऐसी सामग्री को ही शिक्षण के लिए सहायक सामग्री कहा जाता है। फिर है नेक्स्ट जो परिभाषा है वो है कार्टर ए गुड के अनुसार। तो उन्होंने कहा है कि कोई भी ऐसी सामग्री जिसके माध्यम से शिक्षण प्रक्रिया को उद्दीप्त किया जा सके अथवा सर्वेंद्रिय संवेदा संवेदनाओं के द्वारा आगे बढ़ाया जा सके, वह सहायक सामग्री कहलाती है। ठीक है, तो गुड ने कहा है कि वो ऐसी सामग्री जिसके माध्यम से क्या होता है, शिक्षण प्रक्रिया को उद्दीप्त किया जा सके और विकास किया जा सके अथवा जो सुनने के बाद संवेदनाओं के द्वारा आगे बढ़ाया जा सके, तो उनको क्या कहते हैं, सहायक सामग्री कहते हैं। ठीक है, फिर आप इसमें देखिए शिक्षण के जो सहायक सामग्री के उद्देश्य, ठीक है, क्या उद्देश्य से शिक्षण सामग्री को प्रयोग किया जाता है शिक्षा में।
तो पहला जो उद्देश्य है वो है छात्रों को क्रियाशील बनाना। ठीक है, छात्र क्या रहेंगे, शिक्षण जो शिक्षण सहायक सामग्री का इस्तेमाल किया जाता है कक्षाओं में तो उससे छात्र क्या होंगे, क्रियाशील बने रहेंगे। फिर आता है अधिगम गति को तीव्र करना, यानी कि बच्चों की जो सीखने की जो क्षमता होती है, अधिगम की जो क्षमता होती है उसको वृद्धि करना, उसमें वृद्धि करना होता है। ठीक है, फिर नेक्स्ट आता है छात्रों में पाठ के प्रति रुचि उत्पन्न करना। ठीक है, तो बच्चों को क्या हो, विषय बोरिंग ना लगे, जो वो पढ़ रहे हैं सिर्फ वो पढ़ते ना रहें, बल्कि अगर जो सहायक सामग्री के द्वारा बच्चों को पढ़ाया जाए, समझाया जाए, तो बच्चों को क्या लगेगा, विषय और भी रुचिकर लगेगा, जिससे कि रुचि उत्पन्न होती है छात्रों को पाठ के प्रति। नेक्स्ट है इसमें छात्रों में तथ्यात्मक सूचनाओं को रोचक ढंग से प्रस्तुत करना। ठीक है, जो तथ्यात्मक सूचनाएं होती हैं उसमें अगर सहायक सामग्री का प्रयोग किया जाए तो उससे क्या होगा, रोचक रुचिकर होगा। ठीक है, वो विषय और भी रुचिकर बनेगा बच्चों के लिए। फिर है अभिरुचियों पर अपनी इच्छा अनुसार प्रभाव डालना। तो बच्चों की जो अभिरुचियाँ होती हैं उस पर अपनी इच्छा अनुसार प्रभाव डाला जा सकता है शिक्षण सहायक सामग्री के इस्तेमाल से। ठीक है, फिर इसमें और उद्देश्य जो है वो है छात्रों का ध्यान विषय पर केंद्रित करना। तो छात्रों छात्र क्या है, इधर उधर भटके ना, बल्कि छात्र विषय पर जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है उस पर ध्यान केंद्रित करेंगे अगर शिक्षक जो शिक्षण सामग्री है उनका प्रयोग किया जाएगा कक्षा में। ठीक है, फिर आता है इसमें छात्रों में निरीक्षण शक्ति एवं क्षमता का विकास करना। ठीक है, तो छात्रों में क्या निरीक्षण शक्ति का और एवं क्षमता का विकास करने का उद्देश्य से भी शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है। फिर है सभी बौद्धिक क्षमताओं वाले छात्रों को योग्यता अनुसार शिक्षा देना। ठीक है, सभी बौद्धिक क्षमताओं का, यानी कि कोई बच्चे क्या करते हैं बहुत जल्दी सीख लेते हैं, कोई धीरे धीरे सीखता है, कोई बहुत ही धीरे सीखता है। तो क्या होता है कि हर बौद्धिक क्षमता वाले छात्र को इस प्रयोग से, यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री के प्रयोग से उनको आसान बनाए, शिक्षण को आसान बनाया जाता है ऐसे बच्चों के लिए जिनकी बौद्धिक क्षमताएं अलग अलग प्रकार की होती है। ठीक है, तो कक्षा में आपने देखा होगा कि बच्चे क्या होते हैं, कोई तो बहुत जल्दी सीख लेते हैं, बहुत इंटरेस्ट लेते हैं, लेकिन कई बच्चे नहीं सीख पाते हैं जल्दी। तो उनको सहायता प्रदान करने के लिए कि बच्चे क्या है, अधिगम उनका जो जल्दी से जल्दी हो सके, इसके लिए शिक्षण सहायक सामग्री का प्रयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट आता है जटिल विषयों को को भी आसानी से समझाना। ठीक है, जो जटिल विषय होते हैं, जो कठिन विषय होते हैं, ठीक है, जैसे मैथ्स हो गया, गणित के सवाल हो गए, ठीक है, और साइंस हो गया, तो जटिल विषय जो होते हैं, कठिन विषय जो बच्चे समझते हैं, तो उनको और भी आसानी से समझाया जा सकता है सहायक सामग्री के द्वारा। फिर है छात्रों को वस्तुओं का वास्तविक अनुभव कराना। ठीक है, बच्चों ने पढ़ तो लिया पाठ में किसी विषय के बारे में, किसी वस्तु के बारे में, लेकिन अगर बच्चे को वो वस्तु सामने से दिखाई जाए तो बच्चे को उसका वास्तविक अनुभव प्राप्त होगा।
अब देखिए इसमें शिक्षण सहायक सामग्री का महत्व, ठीक है, जो शिक्षण की जो सहायक सामग्री होती है तो उसका क्या महत्व होता है। पहला देखिए इसमें, इसके द्वारा हम विषय को आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। तो जो शिक्षक शिक्षक के द्वारा सहायक सामग्री का प्रयोग किया जाता है तो उसमें क्या होता है कि बच्चे विषय को आसानी से समझ सकते हैं। फिर है, यह विषय को लंबे समय तथा अस्थायी रूप से सीखने में मदद करती है। अगर शिक्षण सहायक सामग्री के द्वारा किसी विषय के बारे में बच्चों को समझाया जाएगा तो उससे क्या होता है कि जो विषय है वह बच्चे के दिमाग में बहुत लंबे टाइम तक रहेगा, ठीक है। वो उसे एकदम से भूलेगा नहीं, पढ़ करके तो एकदम से भूल जाते हैं बच्चे, उसे बार बार पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर बच्चे ने शिक्षण सहायक सामग्री के थ्रू उस चीज़ को पढ़ा है, किसी विषय वस्तु को पढ़ा है, तो बच्चे को वह लंबे टाइम तक याद रहना रहता है, ठीक है। फिर इसके द्वारा विषय को रोचक बनाया जा सकता है। तो शिक्षण सहायक सामग्री के इस्तेमाल से कक्षाओं में जो विषय होते हैं तो उनको रोचक बनाया जाता है। नेक्स्ट है, यह शिक्षक का समय व ऊर्जा की बचत करती है, ठीक है। तो बच, बच्चों को क्या होता है, उसे रोचक रुचिकर तो बनता है, जिससे क्या करते हैं बच्चे उसको सीखने के लिए और भी उत्साहित होते हैं, ठीक है। कक्षा में किसी विषय वस्तु को सीखने में और भी उत्साहित होते हैं, जिससे क्या होता है शिक्षक का जो समय और ऊर्जा है वो बचत होती है, ठीक है। बच्चे बच्चों को बार बार शिक्षक को बताना नहीं पड़ता है, शिक्षण की जो सहायक सामग्री है उनके इस्तेमाल से बच्चों को जल्दी ही समझ में आ जाता है। फिर है इसके द्वारा भाषा संबंधी कठिनाइयाँ दूर होती हैं, तो ठीक है, शिक्षण सहायक सामग्री से भाषा संबंधी जो कठिनाइयाँ होती हैं वह भी दूर की जा सकती हैं। इसमें शिक्षक एवं छात्र दोनों सक्रिय होते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि छात्र केवल सुनते नहीं हैं बल्कि छात्र भी सक्रिय होते हैं शिक्षक के साथ में। फिर है इसमें छात्र वस्तुओं को प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं, छू सकते हैं तथा महसूस कर सकते हैं। तो जो शिक्षण सामग्रियों का इस्तेमाल किया जाता है कक्षाओं में, तो उसमें क्या होता है कि छात्र उस वस्तु को प्रत्यक्ष रूप से देख पाएंगे, अपने आप सामने देखेंगे, छू भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं। फिर इसमें इसके द्वारा ज्ञान को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। फिर है इनके प्रयोग से जटिल एवं सूक्ष्म ज्ञान को भी सरलता से समझाया जा सकता है, ठीक है। तो शिक्षण जो सामग्रियाँ होती हैं उससे जो जटिल विषय होते हैं और जो सूक्ष्म ज्ञान होता है उसको भी आसानी से बच्चों को समझाया जा सकता है। फिर है इसके द्वारा छात्रों को सोचने की क्षमता और उनके दृष्टिकोण का विकास होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया महत्व। अब आता है इसमें शिक्षण सहायक सामग्री प्रकार, ठीक है, यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, कितने प्रकार की शिक्षण सामग्रियों का इस्तेमाल किया जाता है। तो पहले जो शिक्षण सामग्री है वह है दृश्य सामग्री।
विजुअल एड्स जिसे कहते हैं। फिर है श्रवण सामग्री, ऑडियो एड्स, फिर है दृश्य श्रव्य सामग्री, ऑडियो विजुअल एड्स, ठीक है। तो तीन प्रकार के शिक्षण सहायक सामग्री होती है। पहले देखते हैं दृश्य सामग्री। यह ऐसी शिक्षण सामग्री है जिसको देखकर बच्चों के द्वारा शिक्षण कार्य पूर्ण किया जाता है या जिसको देखकर उस वस्तु का विषय की वास्तविक गुणों की पहचान की जाती है, ठीक है। तो दृश्य सामग्री ऐसी सामग्री होती है जिसको बच्चे देखते हैं, ठीक है। किसी विषय वस्तु के बारे में अगर बच्चे पढ़ रहे हैं और उस यानी कि जो दृश्य सामग्री है उसके द्वारा अगर बच्चे को पढ़ाया जाए तो बच्चे क्या करेंगे, उसको देख करके समझ लेंगे कि इसके बारे में पढ़ाया जा रहा है, इसके बारे में समझाया जा रहा है, और उससे क्या होगा कि बच्चे उस विषय वस्तु का वास्तविक गुणों की पहचान कर पाएंगे, ठीक है। इसके उदाहरण देखिए, जैसे श्यामपट्ट हो गया, ठीक है। बच्चे को किसी विषय के बारे में पढ़ा रहे हैं तो उसको श्यामपट्ट पर उसका चित्र बनाकर उसके बारे में लिख करके बताया जा सकता है। तो श्यामपट्ट क्या है, दृश्य सामग्री में आता है, यानी कि वो एक एड्स है, एक जिसको क्या कहेंगे, दृश्य सामग्री कहेंगे, तो जिसको बच्चे देख करके सीख रहे हैं, ठीक है। बच्चे उस पर देख रहे हैं और फिर समझ रहे हैं किसी भी चीज़ को। फिर आता है चित्र। आप उस विषय के बारे में चित्र अगर बच्चे को दिखाएंगे तो चित्र के माध्यम से भी बच्चे सीख पाते हैं। दृश्य सामग्री में चित्र आता है, चार्ट आता है, ग्राफ, ठीक है, ग्राफ के द्वारा समझाया जाता है। समाचार पत्रों के माध्यम से किसी विषय वस्तु के बारे में समाचार पत्रों में छपा है तो बच्चे को समाचार पत्रों के माध्यम से बताया जा सकता है, पत्रिकाओं के माध्यम से, ठीक है। फिल्म दिखाई जा सकती है, स्लाइड दिखाई जा सकती है, समय सारणी के अकॉर्डिंग बच्चे को समझाया जा सकता है, वास्तविक पदार्थ दिखाए जा सकते हैं, ठीक है। किसी चीज़ के बारे में अगर पढ़ा रहे हैं तो उसका जो वास्तविक पदार्थ है बच्चे को दिखाया जा रहा है तो उसको क्या कहेंगे, दृश्य सामग्री कहेंगे, ठीक है। अगर लीव्स के बारे में पढ़ा रहे हैं बच्चे को तो अगर लीव्स डायरेक्ट जाके दिखा सकें बच्चे को तो बच्चे क्या समझेंगे, उस वास्तविक पदार्थ से आसानी से समझेंगे। फिर है मानचित्र हो गया, ग्लोब हो गया, ठीक है। बच्चे बच्चों को पृथ्वी के बारे में अगर समझा रहे हैं तो ग्लोब बहुत हेल्प करता है। मानचित्र के द्वारा नदियाँ समझाई जा सकती हैं बच्चों को, पहाड़ समझाए जा सकते हैं, ठीक है। अलग अलग जो कंट्रीज़ हैं उनके बारे में बताया जा सकता है। तो इस तरीके से मानचित्र हेल्प करता है, ठीक है। पुस्तकें तो हेल्प करती हैं, ठीक है, वो भी दृश्य सामग्री में आता है। भ्रमण भी दृश्य सामग्री में आता है, यानी कि बच्चे बाहर जब कभी जो भ्रमण होता है, जो शिक्षा के लिए बच्चों को बाहर ले जा कर के घुमाया जाता है, किसी जगह को एक्सप्लोर करवाया जाता है, तो उस जगह पर बच्चे देख करके सीखते हैं, किसी चीज़ को समझते हैं, ठीक है। यात्राएं हो गया, संग्रहालय में ले जाके बच्चों को देख दिखा सकते हैं किसी चीज़ के बारे में, जो पुरानी जो चीज़ें होती हैं संग्रहालय में रखी हुई, तो उनके बारे में बच्चों को समझाया जा सकता है, उनको दिखाया जा सकता है, ठीक है। प्रतिमान हो गया, मॉडल एंड बुलेटिन बोर्ड, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं, ये दृश्य सामग्री में आती हैं। फिर इसके बाद आता है श्रवण सामग्री, ठीक है, यानी कि यह शिक्षण सामग्री को सुनकर बच्चों के द्वारा शिक्षण कार्य को पूरा किया जाता है। श्रवण सामग्री यानी कि बच्चे सुनते हैं इसमें, ठीक है, सुन करके बच्चे किसी चीज़ को सीखते हैं, किसी चीज़ को समझते हैं। इसका जो उदाहरण है देखिए, ग्रामोफोन हो गया, टेप रिकॉर्डर हो गया, भाषा प्रयोगशाला, मानव स्वर, टेलीफोन वार्ता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं, श्रवण सामग्री यानी कि सुनने वाली सामग्री सामग्री में आती है। फिर है इसमें दृश्य श्रव्य सामग्री, ऐसे शिक्षण सहायक सामग्री जिनको देखने के साथ साथ सुनकर भी शिक्षण कार्य पूर्ण किया जाता है, ठीक है। तो दृश्य श्रव्य सामग्री वह सामग्री होती है जिसमें बच्चे उस विषय वस्तु को देख भी पाते हैं और सुन भी पाते हैं, ठीक है। दोनों ही चीज़ें होती हैं दृश्य श्रव्य सामग्री में। इसके उदाहरण देख लेते हैं, दूरदर्शन जैसे हो गया, ठीक है, यानी कि टेलीविज़न के माध्यम से किसी विषय वस्तु के बारे में बच्चे देख भी पाते हैं और सुन भी पाते हैं। तो दूरदर्शन के माध्यम से दृश्य श्रव्य सामग्री का कार्य किया जाता है। फिर है चलचित्र, ठीक है, चलचित्र यानी कि कोई वीडियो, ठीक है। फिर है वीडियो कैसेट, ठीक है, वीडियो कैसेट लगा करके बच्चे को दिखाया जा सकता है। प्रयोगशाला में ले जा करके बच्चे को दिखाया जा सकता है कि बच्चे वहाँ पर जो प्रयोग किए जा रहे हैं वो भी देख लेते हैं और सुन भी लेते हैं, ठीक है। शिक्षक के शिक्षक द्वारा समझाया गया सारा सुन लेते हैं। फिर प्रदर्शन हो गया, ठीक है, किसी चीज़ के बारे में प्रदर्शनी देख सकते हैं। फिर है रोल प्ले करना, ठीक है, ड्रामा हो गया, ठीक है, खेल हो गया, यानी कि खेल में क्या होता है बच्चे किसी गेम के बारे में देख भी लेते हैं और सीख भी लेते हैं, सुन भी लेते हैं, ठीक है। टेलीकॉन्फ्रेंस हो गया, कंप्यूटर हो गया एंड लैपटॉप हो गया, ठीक है। तो इनके माध्यम से क्या होते हैं, ये ऐसी विषय वस्तु हैं, ऐसी शिक्षण सामग्री हैं जो कि दृश्य श्रव्य सामग्री में आती हैं, जिसमें बच्चे देख भी पाते हैं विषय वस्तु को और सुन भी पाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे शिक्षण सहायक सामग्री। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके इसके लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए।